मैं Rugha Ram Panwar mechanical department government Ramchandra Khetan polytechnic college Jaipur subject enginnering drawing.
आज हम सेट स्क्रू के बारे में बताएँगे। सेट स्क्रू के अंदर शाफ्ट है वो रोटेट करती है, ये जैसे ये शाफ्ट है वो रोटेट हो रही है और उसके बाहर कोई फ्लेंज का पार्ट है या पुली का पार्ट है, गियर हो सकता है। तो उसके जो हब है, तो हब और शाफ्ट दोनों को कंबाइन करने के लिए सेट स्क्रू काम आता है। सेट स्क्रू रोटेटिंग और ट्रांसलेटिंग मोशन दोनों को ही रोकता है। ये एक temporary फास्टनर है, यानी कि इसको रिमूव किया जा सकता है। सेट स्क्रू और machine screw में ये फर्क है कि machine screw में machine के दो पार्टों में कोई मूवमेंट नहीं होता, वो फिक्स हो जाता है, जबकि इसके अंदर रोटेटिंग पार्ट है। यहाँ पर ये शाफ्ट दिखा रखी है, ये शाफ्ट अपर हाफ सेक्शनल दिखा रखा है यहाँ पर, और ये आउटर दिखा रखा है। ये किसी machine का पार्ट है या machine का यूँ कह सकते हो कि सीव कह सकते हो, ये कॉलर है, पुली का पार्ट है सकता है, गियर का पार्ट हो सकता है, और ये शाफ्ट है वो रोटेट कर रही है, रोटेटिंग है। तो इन दोनों के बीच का मोशन को है रोकने के लिए सेट स्क्रू काम आता है। सेट स्क्रू का पॉइंट है वो यहाँ पर देख रहे हैं कि पॉइंट ये इसमें राउंड टाइप दे रखा है, ये देखो ये है, यहाँ पर नुकीला दे रखा है, ये फ्लैट है एकदम फ्लैट, और यहाँ पर जैसे इस टाइप से ये दे रखा है cup point अंदर धसा हुआ है, ये वाला जो है ओवल पॉइंट है, ये यहाँ पर जैसे ओवल पॉइंट दिखा रखा है, और इसका हेड है वो अलग-अलग टाइप का हो सकता है। जैसे यहाँ पर ये इस टाइप का हेड दे रखा है, और इसमें दूसरे वाले पहले machine screw के अंदर हेड का दिखा रखा था, तो उसी टाइप के हो सकते हैं। और एक इसके अंदर जैसे कि ये दे रखा है हेडलेस, यहाँ पर इसका हेड है जबकि ये हेडलेस है, इसको गर्भ स्क्रू कहते हैं। गर्भ, गर्भ यानी कोई जिसके हेड नहीं हो, जी आर यू बी गर्भ। सेट स्क्रू का यहाँ पर मैं एक सिंपल सा एग्जांपल बता सकता हूँ कि अपन जैसे गैस स्टोव होता है, चूल्हा, गैस वाला चूल्हा, उसका जो बटन है उसको अपन पुश करते हैं, जैसे कि ये पुश किया और पुश करके और ऑन करते हैं, जैसे कि ये पुश, ये ऑफ पोजीशन में, यहाँ पर ये ऑफ मान लो है पोजीशन, ये ऑफ वाली पुश किया और इसको रोटेट करते हैं, यानी पुश किया तब ट्रांसलेटिंग मोशन है और इसको ये रोटरी मोशन, तो उस दोनों को जो स्पिंडल है मेन, यहाँ पर स्पिंडल कहेंगे, जो यहाँ पर इसमें शाफ्ट है तो शाफ्ट की तरह ही वो काम कर रहा है और उसके अंदर एक शाफ्ट जो है उसके अंदर एक कट लगा हुआ होता है। तो कट में क्या है कि उसको ये जो स्क्रू है, ये सेट स्क्रू, ये स्क्रू ड्राइवर की से ये अंदर चला जाता है। आप देख रहे हैं ये इस जगह, इस जगह पर देखें, ये देखो ये अंदर आ गया और यहाँ इसमें एक स्लॉट भी दे रखा, देख रहे हैं ये राउंड है और ये एक स्लॉट दिया है, तो ये रोटरी मोशन को इससे जो शाफ्ट है वो इसके साथ ही मूवमेंट करेगी। यदि ये नहीं हो तो उसके अंदर शाफ्ट के अंदर एक छोटा सा होल कर देते हैं, जैसा कि ये यहाँ पर इसका होल दिया रखा है, इस टाइप का होल हो सकता है, यानी होल हो सकता है या कट हो सकता है, तो उसके अंदर ये स्क्रू जा करके फिट हो जाता है। तो फिट होने के, के कारण न तो रोटरी मोशन होगा और न ट्रांसलेटिंग मोशन होगा, ये शाफ्ट के साथ में फिक्स हो जाएगा। इसका दूसरा एग्जाम्पल ये देख देख सकते हैं, अपना जो फैन है, कूलर का फैन है या एग्जॉस्ट फैन है, तो उसकी पंखुड़ियाँ जो है वो अलग से लगी हुई होती है, शाफ्ट के ऊपर लगा देते हैं और उसके अंदर एक स्क्रू सेट कर देते हैं, तो ये शाफ्ट और पंखुड़ियाँ एक यूनिट बन जाती। यहाँ पर ये देखें, ये, ये भी सेट स्क्रू है और इसमें ये स्लॉट कटा हुआ है, ये स्क्रू ड्राइवर के लिए, ये यहाँ स्क्रू ड्राइवर लग जाएगा। और ये यहाँ से देखें, इसका नीचे की तरफ से देखते हैं तो ये टिप दिख रही है, ये देखो राउंड है, ये राउंड दिखाई दे रही है।
तो ये छोटा सा ये गर्भ स्क्रू है। इस फिगर के अंदर सेट स्क्रू के टिप दिखा रखे हैं, जैसे ये वाला टिप है, ये ओवल पॉइंट है और ये ड्रॉ करते समय इसका जो नॉमिनल डायामीटर है उसके बराबर रेडियस लेकर के, इस एक्सिस से रेडियस लेकर के एक चाप घुमा देंगे तो ये ओवल पॉइंट हो जाएगा। इसी प्रकार ये एक flat point टिप है। इसके अंदर क्या है कि जो नॉमिनल डायामीटर है वहाँ से एक 45 डिग्री का एंगल काट देंगे और जो नीचे से फ्लैट रहता है इसलिए flat point कहते हैं। और ये वाला कोन पॉइंट है। कोन पॉइंट में ये यहाँ पर ये कोन बना रखा है और ये कोन नॉर्मली 90 से 120 डिग्री तक का रहता है। तो ये यदि लंबा है तो 90 डिग्री लेते हैं और ये स्क्रू यदि छोटा है तो 120 डिग्री का एंगल लेते हैं ये कोन पॉइंट। इसी प्रकार ये cup point है। cup point के अंदर ये यहाँ पर जो देर का है ये वाला, ये भी 120 डिग्री का एंगल है। आप देख रहे हैं ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, यहाँ से 30 डिग्री इधर काटा और 30 डिग्री यहाँ से काट दिया तो 30 30 60 चला गया, तो ये एंगल है वो 120 डिग्री रह गया। और बाकी बनावट जो इसकी है वैसी की वैसी इसमें है। ये वाली जो लाइनें दे रखी है ये थ्रेड वाली लाइन है, ये वाली जो थ्रेड वाली है और ये इसकी थ्रेड की डेप्थ है और इसके हेड है वो अलग-अलग हो सकते हैं, जैसा कि यहाँ हेक्सागोनल socket हेड है जहाँ पर एलन की काम में आएगी। इसकी जो बनावट है यहाँ से एक इस एक्सिस से एक पॉइंट मार्क कर दिया, पॉइंट मार्क करने के बाद में यहाँ से एंगल बना दिया 30 डिग्री। हॉरिजॉन्टल यदि लाइन लेंगे तो यहाँ से 30 डिग्री और यदि इससे ले रहे हैं तो यहाँ से 60 डिग्री, 60 डिग्री इधर और 60 डिग्री इधर लेकर के ये एक लाइन घुमा देंगे, एक इधर एक इधर। यहाँ पर ये वाला जो दूरी है वो इसका अक्रॉस फ्लैट यानी 0.5 डी के बराबर काटना है। तो वर्टिकल लाइन से इस वर्टिकल एक्सिस से ये वर्टिकल लाइन खींच दी, 0.25 इधर और 0.25 डी इधर। तो ये जहाँ कट रहा है वहाँ पर पॉइंट मार्क कर दिया, इसके ऊपर लाइन खींच देंगे।
इस टाइप से आगे आगे चल देंगे। और एक यहाँ से जैसा कि ये लिया है फ्लैट इससे, तो यहाँ से भी यहाँ से दूरी नाप करके और एक इस लाइन के इसके पैरेलल खींच देंगे 0.5 डी के बराबर डिस्टेंस के बराबर। तो जहाँ ये पॉइंट आ गया, इस पॉइंट को इस लाइन के पैरेलल मिला देंगे तो ये पूरा हेक्सागन तैयार हो जाता है। और यहाँ से ये इसके देख रहे हैं, ये इसके प्रोजेक्शन्स आए हुए हैं, ये प्रोजेक्शन आए हैं। और इसका जो एलन की है, यहाँ एलन की लगेगी, हेक्सागोनल एंड रहेगा, जैसा कि मैंने पूर्व वाले वीडियो में बताया गया था। तो ये वाला हेक्सागोनल हेडेड है। इस प्रकार ये स्क्वायर हेड है, यहाँ पर मैंने क्रॉस दे दिया, स्क्वायर हेड दे रखा है। यहाँ पर इसकी जो हाइट है वो डी के बराबर ही है और इधर भी डी है, तो ये स्क्वायर हेड है। और जो गोलाई इसको ये काटनी है वो भी यहाँ से एक्सिस से यहाँ से यहाँ तक इसकी नॉमिनल जो डायामीटर है उसका नॉमिनल डायामीटर के का रेडियस लेकर के और एक चाप घुमा देंगे तो ये वाला बन जाएगा। इसी प्रकार flat point का ये टिप है, ऐसा ऐसा ही करना है, परंतु यहाँ ये यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर के लिए ये स्लॉट कचा कटा हुआ है। और स्क्रू ड्राइवर के लिए आपको जैसा कि पहले भी बताया था, यहाँ से यहाँ तक 0.2 डी के बराबर लेते हैं और यहाँ से यहाँ डेप्थ है पॉइंट ज़ीरो पॉइंट फोर डी के बराबर लेते हैं। तो ये वाला हो जाएगा। और ये इसका प्लान दे रखा है। और यह जो काट रखा है इसकी थ्रेड की, क्योंकि ये एक्सटर्नल थ्रेड है इसके, तो एक्सटर्नल थ्रेड के अंदर ये अंदर सर्कल जो है वो कटा हुआ बनेगा। ये वाला हो गया। इसी प्रकार ये इसका हेड है वो स्क्वायर हेड हो सकता है। स्क्वायर हेड में जो यहाँ से एक्सिस से यहाँ से जो डायम ये रेडियस कटेगा वो भी डी के बराबर लेंगे। इसी प्रकार इसमें भी डी के बराबर लेंगे, तो ये स्क्वायर हेड हो गया। तो ये मैंने दूसरा एक और बता रखा है, half dog point. Half dog point में क्या होता है, ये वाला जो flat point है वैसा की वैसा होता है, परंतु ये इसकी लंबाई बढ़ जाती है। इस पॉइंट की ये flat point है, इससे यहाँ तक लंबा होता है तो उसको हाफ डॉग पॉइंट कहते हैं। तो इसका डायामीटर जो लेते हैं वो 0.75 डी के बराबर लेते हैं, डी जहाँ नॉमिनल डायामीटर है। और हाफ डॉग की यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है वो 0.25 डी लेते हैं। और यदि फुल डॉग है, फुल डॉग का मतलब है कि इसकी लंबाई और बढ़ जाएगी, तो इसकी लेंथ है वो 0.75 डी के बराबर लेंथ बढ़ जाती है। तो इसका मतलब है कि इसमें जो शाफ्ट के अंदर जो होल करेंगे, ड्रिल करेंगे, उसकी ड्रिल की डेप्थ है वो थोड़ी ज़्यादा है, जबकि हाफ डॉग में कम रहती है। तो ये वाला हब का पोर्शन, हब का पार्ट दिखा रखा है, जैसे ये हब है गोलाई में, ये शाफ्ट दिखा रखी है, ये शाफ्ट है, ये रोटेट कर रही है। और ये यहाँ पर मैंने शाफ्ट को थोड़ा सा सेक्शन दिखा दिया, ये यहाँ पर एक स्लॉट काट दिया, स्लॉट काट दिया ताकि एक तो मोमेंट रोटरी नहीं हो और एक ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन मोशन भी नहीं हो। इसी प्रकार यहाँ पर ये जो कोन पॉइंट है, कोन पॉइंट में ये जो शाफ्ट का जो पार्ट दिखा रखा है, इसके अंदर एक कोन पॉइंट कट काट देते हैं ड्रिल से। 100 ड्रिल का एंगल 118 डिग्री होता है, तो ये 120 डिग्री के करीब ये लेते हैं। तो ये काटने के बाद में 120 डिग्री होता है, ये जो है 90 डिग्री से लेकर के 120 डिग्री का लेते हैं। अब इसके अंदर ये वाला जो है गर्भ स्क्रू दिखा रखा है, इसी प्रकार ये वाले सारे के सारे सेट स्क्रू के ही उदाहरण।